तो पूरा देश तो दिपावली के रंग में सराबोर हो चुका है और इस बीच घाटी में B.S.F. के जवानों और उनके परिवारों वालों के लिए भी दिपावली के मेले का आउजन हुआ जहां जवानों ने खुम अस्ति की अपने परिवार वालों के साथ खरीदारी वेगी ये मेला सरहत के शूर वीरों के लिए था उन जवारों के लिए था जो देश की रक्षवा के लिए सीमा पर दिन राज तैनात रह थे घाटी में बियसेफ के जवानों और उनके परिजिनों के लिए दिवाली मेले का आयोजन किया गया इस मेले में धोल लगाणों के साथ साथ संगीत के सुरों ने खूप समावान मेले में इस चौल भी थे और बच्चों की मनुरंजन का खासा प्रबंद भी किया था उनके परिवार के लोग हमारे पास यहाँ हेड़कॉर्टर्स में रहते हैं उनके लिए ये मेले का आयोजित किया गया है जिससे के वो दिवाली से पहले अपने मेले में जो सामान वगर उनको चाहिए पूजा के लिए वो सब यहाँ उपलब्द कराया गया है B.S.F के ओर से आयोजित इस मेले में B.S.F के कश्मीर जोन के आईजी विकास चंद्रा ने चीफ गेस्ट के तोर पर शिर्कत की उन्होंने मेले का महत्त बताया सेना के जवानों के बहदुरी को सलाम किया उनके कुर्बानियों को याद किया मेले में जवानों के परिवार के सदस्यों ने म्यूजिक का लुद्फ उठाया साथी खूब मस्ती की और खूब खरिदारी की अधाया विए सफ के जवान हैं वो सारे बॉडर पर तनाद है और यहां दिवाली का मेला इस लिए लगता है क्योंकि काफी सारे लोग इस कैमपस के दिवाली पर जो अपने घर नहीं जा सकते है जिनका घर बहुत दूर पड़ता है उनके लिए मेला खास कर आयोजन किया जाता है क्योंकि ठाकि वो उनको ये फेल ना हो कि हम घर नहीं जा सकते हम अपने परिवार के साथ दिवाली नहीं मना सकते जवान देश की शान है जवान देश कमान है यह हर वक्त सीमा पर दुश्वन से लड़ते हैं पूरा मुल्क जब खुशिया मना रहा होता है तब हमारे जवान बॉर्डर पर सरहदों की सुरक्षा करते हैं सही माइने में यह देश के असली हीरो है कश्मीर से खालिद हुसैन के साथ ब्यूरो रिपोर्ट इंडिया 24-7